सांता कारं भुजग शैनं पद्मनाभं शुरेसं विश्वधारं घगन सदसं मेघवर्णं सुबांगं लक्ष्मी कांतं कमल नैनं योगी विद्यान गम्यं वन्दी विष्णुम भव भय हरं सर्वलो केक नाथं हरे क्रिष्णा राधे राधे आये श्रवर करते है कार्तिक महास महत्मे अत्याय दू इगड़े सायनमा श्री गुरु भ्योनवा श्री गुरु विन्दलै नमा भगवान श्री किष्ण ने आगे कहा हे प्रिये जब गुरु वती को राच्छास द्वारा अपने पती एवन पिता के मारे जाने का समचार मिला तब वाविलाप करने लगी हा नात हा पिता मुझको द्याग कर तुम कहां चले गए मैं अकेली इस्त्री तुम्हारे बिना अब क्या करू अब मेरे भोजन वस्र आदी की विवस्ता कौन करेगा घर में प्रेम पूर्वक मेरा पालन पोशन कौन करेगा मैं कुछ ठी कर सकती मुझ विद्वा की कौन रक होस हो गई बहुत देर बाद जब उसे होस आया तो वह पहले की ही भाती करूर विलाप करते हुए सोख सागर में डूब गई उस समय के पश्यात जब वह सभलती तो उसे ध्यान आया कि पिता और पती की मृत्यु के बाद मुझे उनकी क्रिया करनी चाहिए जिससे उनकी गत किये तत्पश्यात्वा उसी नगर में रहते हुए आठो पहर भगवान विश्णु की भक्ति करने लगी उसने मृत्यु पर्यट तक न्यम पूवक सभी एकादसियों का फ्रत और कार्थिक महीने में उप्वास एवा प्रत किये हे प्रिये एकादसी और कार्थिक फ्रत मु प्वास करने वाले मनुष से मुझे बहुत प्री है क्योंकि यदि उन्होंने पाप भी किये हो तो भी इसनान वा व्रत के प्रभाव से उन्हें मुख्ष प्राप्त होता है कार्थिक में इसनान जागर दीद्दान तथा तुलसी के पौधे की रक्षा करने वाले मनुष सा शाक शाक भखवान विश्णु के समान है कार्तिक मास में मंदिर में जाड़ू लगाने वाले स्वास्तिक बनाने वाले तथा भखवान विश्णु की पूजा करने वाले जनम मरर के चक्कर से छूट जाते हैं यह सुनकर गुर्वती भी प्रतिवर्स रधा पूर्वक कार्ति एक बार उसे जर हो गया और वा बहुत कंजोर हो गई फिर भी वा किसी प्रकार गंगा इसनान के लिए चली गई गंगा तक तो वा पहुच गई परन्तु सीथ के कारणवा बुरी तरह से काप रही थी इसी कारणवा से दिल हो गई तब मेरे दूद उसे मेरे धाम में ले आये तत्पष्षाद ब्रह्मा आधी देटाओं की प्रातना पर जब मैंने कृष्ण का अव्ताह लिया तो मेरे गड़ भी मेरे साथ इस प्रित्वी पर आये जो इस समय यादव है तुम्हारे पिता पूर जनम में देव सर्मा थे तो इस समय सत्राजित हुए पूर हे देवी त तुम ही वह गुर्वती हो कार्तिक व्रत के प्रभाव के कारण तुम मेरी अरधागनी हुई पूरो जनम में तुमने मेरे मंदिर के द्वार पर तुनसी का पौधा लगाया था इस समय वह तुम्हारे महलों के आंगन में कल्प रक्ष के रूप में विद्धमान है उस जनम में जो तुमने दीबदान किया था उसी कारण तुम्हारी देह इतनी सुन्दर है और तुम्हारे घर में साक्षार लश्मी का वास है चुकि तुमने पूरो जनम में अपने सभी व्रतों का फल पती सुरू पिश्णु को अर्पित किया उसी के प्रभाव से इस जनम में मुझे दुम्हारे समान प्रि है दूसरे जब तब यग्यदान आधी करने से प्राप्त फल कार्तिक मास में किये गए व्रत के फल से बहुत थोड़ा है अर्था कार्तिक मास के व्रतों का सोलवा भाग भी नहीं है इस प्रकार सत्य भामा भगवान स्री किष्ण के मुख से पूरु जनम की पुर्णी का प्रभाव सुनकर बहुत प्रशन हुई जैस्टी किष्ण।